हेलो एवरीबॉडी, आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं वो है लोक अदालत। जो कॉन्सेप्ट है लोक अदालत का, वो एक इनोवेटिव कंट्रीब्यूशन है इंडिया का वर्ल्ड जूरिस्प्रूडेंस में। लोक अदालत को इंट्रोड्यूस करके जस्टिस के सिस्टम में एक बड़ा चेंज लाया गया। लोक अदालत के द्वारा जो विक्टिम्स हैं उनको एक सप्लीमेंट्री फोरम प्रोवाइड किया गया ताकि उनके डिस्प्यूट्स को सेटल किया जाए और उन्हें सेटिस्फाई किया जा सके। लोक अदालत का जो सिस्टम है वो गांधीयन प्रिंसिपल्स पे बेस्ड है। लोक अदालत एक कंपोनेंट है ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन सिस्टम का। एंशिएंट टाइम्स में जो डिस्प्यूट्स थे उन्हें रेफ़र किया जाता था पंचायत के समक्ष। पंचायत्स को विलेज लेवल पे इस्टेब्लिश किया गया था। पंचायत आर्बिट्रेशन के द्वारा डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करती थी। आर्बिट्रेशन एक इफ़ेक्टिव ऑल्टरनेटिव है लिटिगेशन का। जो कॉन्सेप्ट है डिस्प्यूट्स को सेटल करने का, मीडिएशन के थ्रू, नेगोशिएशन के थ्रू या फिर आर्बिट्रेशन के थ्रू, इसे लोक अदालत में इस्तेमाल किया गया है। ओरिजिन ऑफ लोक अदालत्स। जब हम इस बात पे नज़र डालते हैं कि जो कॉन्सेप्ट है लोक अदालत का वो कब राइज़ हुआ था, तो ये कुछ दो सेंचुरीज़ पुराना है और ये ब्रिटिश टाइम पे राइज़ हुआ था। अब ये जो कॉन्सेप्ट है ये वापस से रेजुविनेट हुआ है और एक नए फॉर्म में हमारे पास है। लोक अदालत एक ऐसा सिस्टम है जिसके रूट्स काफ़ी ज़्यादा डीप हैं इंडियन हिस्ट्री में। लोक अदालत के साथ जो एक्सपीरियंस रहा है वो बताता है कि लोक अदालत काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट है और एक इंपॉर्टेंट एडीआर मैकेनिज़्म है जो कि सूट करता है इंडियन एनवायरनमेंट को, इंडियन कल्चर को और सोशल इंटरेस्ट को। लोक अदालत कैंप्स स्टार्ट हुए थे गुजरात में मार्च 1982 में। आज जो ये कैंप्स हैं ये पूरे कंट्री में एक्सटेंड हो चुके हैं। इस मूवमेंट का जो इवोल्यूशन था वो एक स्ट्रेटजी थी जिससे जो कोर्ट्स के ऊपर बर्डन है उसे कम किया जा सके। जो पहली लोक अदालत थी वो 14 मार्च 1982 के दिन जूनागढ़ गुजरात में हेल्ड की गई थी। महाराष्ट्र में लोक न्यायालय को कमेंस किया गया था 1984 में। लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ एक्ट 1987 के द्वारा लोक अदालत को एक स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया था। ये जो एक्ट है ये मैंडेटरी बनाता है constitution of legal service authorities को, जो कि प्रोवाइड करेंगे फ्री और कॉम्पिटेंट लीगल सर्विसेज को। सोसाइटी का जो वीकर सेक्शन है, जो इकोनॉमिकली इतने ज़्यादा मजबूत नहीं है, ऐसे लोगों को भी जस्टिस मिलना चाहिए। इकोनॉमिक या फिर किसी अन्य डिसेबिलिटी की वजह से ऐसा ना हो कि ऐसे लोगों को जस्टिस ना मिले। इस एक्ट के द्वारा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ लोक अदालत को मैंडेटरी बनाया गया, इस बात को सिक्योर करने के लिए कि सभी लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके।
जब लोक अदालत को स्टैट्यूटरी रिकग्निशन दिया गया था, तब ये बात भी क्लियर कर दी गई थी कि जो भी अवार्ड पास किया जाएगा लोक अदालत के द्वारा, वो कोर्ट की डिक्री के ही बराबर होगा। और जो अवार्ड पास किया जाएगा लोक अदालत के द्वारा, उसे एग्जीक्यूट किया जाएगा as a civil court decree. यहाँ पर जो पार्टीज़ हैं उन्हें अलाउ नहीं किया जाता है कि वो खुद को रिप्रेजेंट करे लॉयर्स के द्वारा। यहाँ पर उनको एनकरेज किया जाता है कि वे अपने आप को खुद ही रिप्रेजेंट करें जज के सामने और जज से इंटरेक्ट करें। पार्टीज़ के द्वारा यहाँ पर कोई भी फ़ी पे नहीं की जाती है। जो स्ट्रिक्ट रूल है सिविल प्रोसीजर कोड का और एविडेंस का, उसे अप्लाई नहीं किया जाता है। डिसीजन इनफॉर्मल सिटिंग के द्वारा दिया जाता है और ये डिसीजन पार्टीज़ के ऊपर बाइंडिंग होता है। लोक अदालत के द्वारा जो ऑर्डर दिया जाता है उसके लिए अपील नहीं की जा सकती है। 2002 में पार्लियामेंट के द्वारा कुछ अमेंडमेंट्स लाए गए थे लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ एक्ट 1987 में। यहाँ पर लोक अदालत को इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया और एक परमानेंट बॉडी बनाया गया जो कि सेटल करेगी डिस्प्यूट्स जो कि रिलेटेड होते हैं पब्लिक यूटिलिटी सर्विस से। सेंट्रल या फिर स्टेट अथॉरिटीज़ के द्वारा नोटिफिकेशन के पश्चात परमानेंट लोक अदालत को इस्टेब्लिश किया जा सकता है। लोक अदालत को पब्लिक यूटिलिटी सर्विस के कनेक्शन में जो इश्यूज़ हैं उनको डिटरमाइन करने के लिए इस्टेब्लिश किया जाता है। पब्लिक सर्विसेज में जो सर्विसेज आती हैं वो हैं ट्रांसपोर्ट सर्विस, पोस्टल, टेलीग्राफ और telephone services, supply of power, light and water to public, system of public conservancy और सैनिटेशन, इंश्योरेंस सर्विस और ऐसी अन्य सर्विसेज जो कि सेंट्रल या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा नोटिफाई की जाती है। परमानेंट लोक अदालत के पास वही सेम पावर्स होती हैं जो कि लोक अदालत के पास होती हैं। जुरिस्डिक्शन ऑफ लोक अदालत। लोक अदालत के पास में जुरिस्डिक्शन होता है कि वो डिटरमाइन करें और कॉम्प्रोमाइज़ या फिर सेटलमेंट करवाएं पार्टीज़ के बीच में जिनके बीच में फ़िलहाल डिस्प्यूट है। ऐसे किसी भी केस में जो कि पहले पेंडिंग था या फिर ऐसे किसी मैटर में जो कि फॉल करता है जुरिस्डिक्शन में पर अभी तक किसी कोर्ट के समक्ष नहीं रखा गया है। लोक अदालत के द्वारा कॉम्प्रोमाइज़ और सेटल किया जा सकता है क्रिमिनल केसेस को भी। ऐसे क्रिमिनल केसेस जो कि कंपाउंडेबल होते हैं अंडर द रिलेवेंट लॉज।
अब यहाँ पर हम कुछ ऐसे केसेस देखेंगे जिसमें जो लोक अदालत है वो कॉम्पिटेंट होती है डील करने के लिए। कंपाउंडेबल सिविल, रेवेन्यू और क्रिमिनल केसेस में लोक अदालत डील कर सकती है। ऐसे केसेस जिसके अंदर मोटर एक्सीडेंट कॉम्पनसेशन क्लेम्स होते हैं, ऐसे केसेस के साथ डील कर सकती है Lok Adalat. Partition claims, damages cases, matrimonial and family disputes, mutation of lands case, land pattas case, bonded labour cases, land acquisition disputes, banks unpaid loan cases, arrears of retirement benefits cases, family court cases, ये सभी केसेस के साथ में लोक अदालत डील कर सकती है। पावर्स ऑफ लोक अदालत। लोक अदालत के पास में पावर होगी सिविल कोर्ट की, जो कि प्रोवाइड की गई है under code of civil procedure कुछ मैटर्स में। लोक अदालत के पास पावर होगी to summon and enforce attendance of any witness और विटनेस को एग्जामिन करना ऑन ओथ। लोक अदालत के पास पावर होगी to enforce the discovery and production of any document. Power to receive evidence on affidavits. Lok Adalat के पास में पावर होगी कि वो किसी भी पब्लिक रिकॉर्ड या फिर डॉक्यूमेंट या फिर उसकी कॉपी को ले सकते हैं कोर्ट से। लोक अदालत के पास में पावर होती है कि वो अपने प्रोसीजर को खुद स्पेसिफाई कर सकती है किसी भी डिस्प्यूट के डिटर्मिनेशन के लिए। जो भी प्रोसीडिंग्स है लोक अदालत की, उन्हें माना जाएगा judicial proceedings within the meaning of section 193, 219, 228 of IPC. हर एक लोक अदालत को सिविल कोर्ट समझा जाएगा for the purpose of section 195 and chapter 26 of CrPC. Advantages of Lok Adalats. Lok Adalats के द्वारा स्पीडी जस्टिस दिया जाता है, ये इकोनॉमिकल होती हैं। कोर्ट्स के ऊपर जो केसेस का बर्डन था उसे कम किया गया लोक अदालत के द्वारा। यहाँ पर जो कॉर्डियल रिलेशंस होते हैं उन्हें मेंटेन किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर लोक अदालत का काम है कॉम्प्रोमाइज़ करवाना, ना कि पनिशमेंट देना। Role of Lok Adalats in providing access to justice. Lok Adalats के द्वारा जो पुअर सेक्शन है सोसाइटी का, उसे भी जस्टिस प्रोवाइड किया गया है। 2018 के फिगर्स देखे जाएं तो 3.3 करोड़ केसेस पेंडिंग थे इंडिया में। लोक अदालत के द्वारा 2017 में 50 लाख से ज़्यादा केसेस को डिस्पोज किया गया था। तो हम ये कह सकते हैं कि लोक अदालत के द्वारा एक मेजर जुडिशियल वर्कलोड को कम किया गया था। लोक अदालत के द्वारा ऑन एन एवरेज 4000 केसेस को हर दिन रिजॉल्व किया जाता है। तो हम ये बात तो ज़रूर मान सकते हैं कि लोक अदालत का होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
हम ये कहकर कंक्लूड कर सकते हैं कि लोक अदालत इंडियन लीगल सिस्टम का एक अभिन्न अंग है। लोक अदालत के द्वारा वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को भी जस्टिस प्रोवाइड किया गया है। लोक अदालत ने एक्सेस टू जस्टिस को ईजी बनाया है और इसके साथ ही साथ जो इंडियन जुडिशल सिस्टम है उसका वर्कलोड भी बहुत कम किया है।